दोस्तों, खून में उबाल आना, खून का गर्म होना, खून का सर्द होना, खून खौल जाना, इस तरीके के मुहावरे हम अक्सर यूज़ करते हैं। लेकिन यूनानी में खून की ये सभी खूबियाँ सेहत से जुड़ी होती हैं। यानी अगर खून में कोई भी इम्प्योरिटी आ जाती है तो उसका डायरेक्ट असर सेहत पे पड़ता है। कई तरीके की बीमारियाँ हो जाती हैं और ख़ास तौर से अगर बात करें तो Skin डिजीजेस हो जाती हैं। तो कैसे यूनानी ट्रीटमेंट के ज़रिए इन सभी बीमारियों से निजात पाया जा सकता है, ये आज हम बात करेंगे अपने शो Taaseer में, और इसमें हमारी मदद करेंगी जानी मानी हकीम डॉक्टर Ghazala. तो आइए स्वागत करते हैं डॉक्टर Ghazala का। डॉक्टर Ghazala, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया राहिला।
तो दोस्तों, यूनानी चिकित्सा से जुड़ा अगर आप भी कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो आप अपने TV स्क्रीन पर फ्लैश किए गए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं और साथ ही ईमेल के जरिए भी आप हमसे अपने सवाल पूछ सकते हैं। डॉक्टर Ghazala, हम यहाँ पर यूनानी चिकित्सा के बारे में बात करेंगे। अगर ब्लड इम्प्योरिटीज़ की बात करें, आज तक जो मैंने सुना है, मुझे पता है कि ब्लड स्टेराइल होता है, फिर Blood Impurities क्या है ये?
आपकी जो आपका जो ब्लड है वो रिवर ऑफ लाइफ को कहा गया है, क्योंकि ये कंटिन्यूसली आपकी बॉडी में सर्कुलेट होता रहता है और आपकी जो Skin है वो बेसिकली रिफ्लेक्ट करती है आपके ब्लड की हेल्थ स्टेट हेल्थ स्टेट को।
जी। हम्म।
हमारे यहाँ ये माना जाता है कि अगर आपका ब्लड हेल्दी है, अगर उस ब्लड में तमाम अखलात का तवाज़ुन बिल्कुल ऑल उस ह्यूमर्स जो अगर बैलेंस स्टेट में हो तो आपका वो ब्लड हेल्दी ब्लड होता है।
जी।
वो जी, और उसकी वजह से अगर आपका ब्लड हेल्दी हो, आपका ब्लड अगर डिटॉक्सिफाइड हो, प्योर हो, यानी वेल बैलेंस्ड हो, तो आपको कोई भी Skin डिसीज़ नहीं होती और इसके साथ आपके चेहरे पर एक बहुत ही, जिसे आप कहते हैं सेहत का निखार और जो एक अलग सी चमक और खूबसूरती होती है, वो ब्लड के सेहतमंद होने पे डिपेंड करती है।
चेहरे पे भी ग्लो आता है। <laughs> जी। जी। हम्म हम्म। हम्म, चमक। तो ये किस तरीके की इम्प्योरिटीज़ ब्लड में आ जाती है, किस तरीके से टॉक्सिन्स एंटर कर जाते हैं बॉडी में?
बहुत अच्छा सवाल वंस अगेन।
जी।
आप जानती हैं राहिला, हम जिस तरीके से, जिस माहौल में आज रहते हैं, वहाँ पे हम बहुत सारे पॉल्यूशन से हमारा साबिका पड़ता रहता है, एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन, तो ये सारा पॉल्यूशन कंटिन्यूसली हमारा ब्लड, चाहे आप इनहेल करें इसे या आप गिज़ा में पेस्टिसाइड्स जो बहुत ज़्यादा, these are different types of toxins जिससे आपकी बॉडी, आपका ब्लड कंटिन्यूसली आज एक्सपोज है।
जी। हम्म हम्म। हाँ। जी।
तो हम जो इम्प्योरिटी से मुराद रखते हैं, जो मतलब लेते हैं, वो ये सारे टॉक्सिन्स हैं जो हमारे एनवायरनमेंट से, हमारे फूड से, हमारे जिस्म में, यानी हमारे रिवर ऑफ लाइफ, हमारे बॉडी फ्लूइड, बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी फ्लूइड ब्लड को अफेक्ट करते हैं ये सारी चीज़ें, ये सारे टॉक्सिन।
जी। Exactly. जी जी। तो ब्लड की इम्प्योरिटीज़ को दूर करने के लिए किस तरीके से यूनानी ट्रीटमेंट दिया जाता है? आई I mean mean, वही मैं आपसे फिर से पूछना चाहूँगी, क्या इनटेक कुछ मेडिसिन्स ऐसी होती हैं, हर्ब्स ऐसे होते हैं जो खाने होते हैं जिससे आपको रेगुलरली अगर आप खाएंगे तो प्योर हो जाएगा, समथिंग लाइक that?
जी बिल्कुल बजा सर फरमाया आपने राहिला।
जी।
हमारे यहाँ जितनी भी आप स्किन डिसीज़ ले लें या जो बहुत पुराने रोग होते हैं, तो उसमें एक यूनानी का बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि आप खून को पहले साफ़ कीजिए, उसके जो टॉक्सिन्स हैं उसको रिलीज़ कीजिए, उसे अच्छी चीज़ें दीजिए, उसे हेल्दी बनाइए।
जी। साफ कीजिए, जी।
तो आपकी सप्लाई जब बहुत अच्छी और हेल्दी होगी तो जाहिर सी बात है आपका जो हेल्थ लेवल है वो जी, जी वो बहुत इम्प्रूव होगा, आपकी स्किन बहुत ग्लो करेगी और आपको छोटी मोटी जो बीमारियां जिल्द की और स्किन की आजकल बहुत कॉमन है लोगों को, तो इन सब का शाफ़ी इलाज जो है वो यूनानी में मुसफ़ियात यानी खून को साफ़ करने वाली ब्लड प्यूरीफायर हर्ब्स के ज़रिए से किया जाता है।
जी। आउटकम जो होगा, आउटपुट जो होगा, that is जी। बहुत ज़्यादा। मैं डॉक्टर Ghazala आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि किस तरीके के skin diseases I mean cure हो सकते हैं यूनानी ट्रीटमेंट के ज़रिए? I mean like pigmentation भी क्या खून की ख़राबी से होता है?
जी जी जी
मैं एक बार आपको रोकना चाहूँगी इससे पहले कि मैं आप जवाब दें, क्योंकि मैं दर्शकों को ये याद दिलाना चाहूँगी कि अगर आपके मन में कोई सवाल आ रहा है खून साफ़ होने से रिलेटेड या फिर यूनानी चिकित्सा को लेकर किसी तरीके का भी कोई डाउट आपके मन में है, तो आप हमें बेहिचक कांटेक्ट कर सकते हैं इन नंबर्स पे जो आपके TV स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं। और मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि ईमेल के ज़रिए भी आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। जी डॉक्टर Ghazala, जैसे मैं आपसे पूछ रही थी, लाइक मुहासे तो मैंने सुना है कि इम्प्योरिटी ऑफ ब्लड की वजह से होते हैं, क्या पिगमेंटेशन या और कोई स्ट्रेस वगैरह की जो बीमारियां हैं स्किन की वो भी सेम Blood Impurities की वजह से?
जी बिल्कुल सही कहा आपने राहिला कि ये आम बीमारियां हैं जिल्द की, कील मुहासे आना, लेकिन इसके साथ यूनानी ब्लड प्यूरीफायर्स के थ्रू बहुत जो ऑटो इम्यून स्किन डिसीज़ हैं जो आजकल लोगों को बहुत कॉमन है, एक्जिमा है, सोरियासिस है, इन तमाम बीमारियों को भी हम ब्लड प्यूरीफायर्स से ट्रीट करते हैं यूनानी में।
जी। जी। ओके।
जब आप जिल्द से जुड़े अमराज की बात करते हैं तो ये बिल्कुल आपकी मेंटल हेल्थ को भी अफेक्ट करता है।
जी। हाँ।
तो अगर आप जिल्द की किसी तकलीफ़ से गुज़र रहे हैं तो I think आपको ये जो लाइफस्टाइल चेंजेस या डाइट चेंज है उसको ज़रूर फॉलो करना चाहिए, क्योंकि अगर आपका ब्लड इम्प्योर है तो और बहुत सारे साइन एंड सिम्टम्स हैं जिससे आपको ये पता चलता है कि आपका ब्लड जो है वो टॉक्सिसिटी उसकी बढ़ गई।
हम्म हम्म। तो यहाँ पर अगर हम Blood Impurity की ख़ास तौर से बात कर रहे हैं, स्किन रिलेटेड डिजीज़ेस की बात कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं मन में ये सवाल आता है कि कितनी जल्दी हमें इस चीज़ से निजात मिलेगी, कितना समय लग जाता है, क्या हमेशा के लिए ऐसा हो सकता है कि हम अपने ब्लड को जो है वो प्योर कर सकें एक पर्टिकुलर टाइम पे ट्रीटमेंट करवा कर यूनानी, या फिर लाइफ लॉन्ग हमें ये चीज़ लेनी पड़ेगी?
लाइफ लॉन्ग तो नहीं, लेकिन हाँ, जब भी आपको सिम्टम्स ये डेवलप हों, जो मैं आपको बताऊंगी कि टॉक्सिसिटी ऑफ ब्लड के, यानी आपका ब्लड इम्प्योर हो रहा है, उसके कुछ साइंस एंड सिम्टम्स हैं जो बहुत ज़्यादा कॉमन हैं और जो शहर में रहने वाले लोग हैं वो तो अक्सर ही इन तमाम निशानियों को अपने अंदर काफ़ी महसूस कर, अलामात को महसूस कर सकते हैं।
जी। हाँ, हाँ। जी, जी। एग्जैक्टली।
जैसे कि बहुत जल्दी थकन हो जाना, डिप्रेशन, नींद में अगर आपके स्लीप डिसऑर्डर्स जिसे कहते हैं, लोगों को नींद बराबर नहीं आ पाती है, या हाजमे की ख़राबी, या स्टूल में कोई प्रॉब्लम है, कब्ज़ वगैरह अगर हो रहा है आपको, तो ये सारी इंडिकेशंस हैं कि आपका ब्लड जो है वो हेल्दी नहीं है।
एग्जैक्टली।
मैं आपके दर्शकों को बताना चाहूँगी कि सबसे आसान डिटॉक्सिफिकेशन का जो प्रोसेस है, जो हर कोई बहुत अच्छे से कर सकता है और हमारी रिलीजियस और कल्चरल वैल्यूज़ भी हैं, वो वो है फास्टिंग।
जी।
मतलब अगर आप फाका करें आ, महीने में दो तीन, तो ये ये भी काफ़ी हद तक मदद करता है आपके ब्लड को प्योर करने के लिए।
<laughs> ओके।
लेकिन इसका एक ख़ास you have to do it under guidance of a medical practitioner और जैसा
हाँ, फास्टिंग ऑब्वियसली लोगों को, हमारे दर्शकों को ये चीज़ अप्लाई I mean एकदम से अपील की होगी, क्योंकि काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे यंग जनरेशन के होंगे, तो उनको ये लग भी रहा होगा कि डाइटिंग का एक ज़रिया बन जाएगा और साथ में हम हेल्थ भी हो जाएगी, ग्लो भी आ जाएगा।
जी बिल्कुल।
तो मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को ये चीज़ समझाएं कि फास्टिंग अगर करनी है तो किस तरीके से, because उनको तो ये चीज़ अपील कर गई होगी।
इसका जर्नल लाइन ऑफ ट्रीटमेंट हम बता सकते हैं कि उस फाके में आपको कुछ चीज़ें जो आपके टेम्परामेंट के हिसाब से सूट करती हैं, जो आपको एक फ़िज़िशियन प्रिस्क्राइब करता है, उस टाइप के आपको जूसेस लेना है। ब्लड प्यूरीफायर्स हमारे पास बहुत सारे जोशांदे हैं, सीरप्स हैं, जिसका इस्तेमाल इन दौरान आपको करना है।
जी। ओके।
और जब आप इस तरह की फास्टिंग करते हैं तो ग़िज़ा और परहेज़ जो यूनानी की जान है, यूनानी ट्रीटमेंट की, कि तो वो ज़रूर आप अगर फॉलो करें तो उससे ब्लड डिटॉक्सिफिकेशन हो सकता है।
एग्जैक्टली, यानी आप सेहतमंद भी रहेंगे और साथ ही साथ आपकी ये कह सकती हूँ कि मैं फिगर भी मेंटेन <laughs> रहेगी लड़कियों के बारे में अगर ख़ासतौर से बात करें। डॉक्टर Ghazala, आप हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद रहीं, बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन आपने दी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया।
Thank you. तो दर्शकों, अगर अब भी हमारी बातचीत के दौरान आपका कोई सवाल मिस हो गया है तो आप परेशान मत होइए, क्योंकि आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी कांटेक्ट डिटेल्स हैं।
Care World, post box number एक एक नौ नौ नौ, Azad Nagar post office, Andheri west, Mumbai चार शून्य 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 पाँच तीन। हमारी ईमेल आईडी है mail at careworldtv dot com. हमारा वेबसाइट है W W W dot careworldtv dot com.
Taaseer में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन ये सिलसिला हमेशा जारी रहेगा कुछ और नए थॉट्स के साथ, नए बीमारियों की नए तरीके के इलाज के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त, लेकिन आप अपना ख्याल रखिए, महफूज रहिए, क्योंकि हमें आपकी फ़िक्र है।